हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, welcome to MPS motivators. शिक्षा का ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अपने घर पे रहकर अच्छी शिक्षा को प्राप्त कर सकते हैं। आज हम लोग क्लास टेंथ के केमिस्ट्री के अगले पड़ाव की तरफ बढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने धातु अधातु के अगले नेक्स्ट वीडियो में आज हम लोग पढ़ेंगे आयनों का बनना, है ना, आयन्स कैसे बनते हैं इनके बारे में अध्ययन करेंगे। और आयन्स में धातु या अधातु ही आयन बनाते हैं। जैसे आप कहीं पे देख सकते हैं कि कोई भी परमाणु होता है और परमाणु के ऊपर कुछ चार्ज हो जाता है, जैसे प्लस हो गया या माइनस हो गया, है ना। तो प्लस या माइनस को ही हम आयन कहते हैं। लेकिन ये आयन बनते कैसे हैं, मतलब आयन बनने का तो हम डायरेक्ट लिखा जाता है कि N A plus C L minus, लेकिन हमें पता नहीं चल पाता कि सी एल माइनस क्लोरीन पे माइनस ही क्यों हुआ और एन ए पर प्लस ही क्यों हुआ, कैल्शियम टू प्लस कैसे आया, है ना। तो ये सब ऑक्सीजन टू माइनस लेकर कैसे आया, तो यही अध्ययन हमारा आयनों का बनना कहलाएगा। चलिए हम लोग बारी-बारी से देखते हैं कि आयन कैसे बनते हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको संयोजी इलेक्ट्रॉन के बारे में बताया था। संयोजी इलेक्ट्रॉन क्या होता है, जैसे कोई भी परमाणु है और उस परमाणु का आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हो, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के फलस्वरूप उसके जो बाह्य कक्षा होते हैं, उस बाह्य कक्षा में जब आप इलेक्ट्रॉन को देखते हैं तो यदि आप इलेक्ट्रॉन को जो अंतिम कक्षा है उसी को आप क्या कहते हैं, संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं। जैसे देखिए ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का परमाणु संख्या क्या होता है, एट होता है। तो देखिएगा इसको हम जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो one S two, two S two and two P four. देखिए four two six, six two eight, देखिए टू टू अंतिम है तो अंतिम वाले में देखिए दो और चार क्या होता है, छः। तो मतलब क्या समझे कि ऑक्सीजन के बाह्य कोश में कितने इलेक्ट्रॉन, छः। तो देखिए ऑक्सीजन का छः हो चुका। अब अष्टक पूरा करने के लिए ऑक्सीजन क्या प्राप्त करना चाहेगा, दो इलेक्ट्रॉन को क्या करना चाहेगा, लेना चाहेगा कि छह इलेक्ट्रॉन में से इसको देखिए ऑक्सीजन और दो इलेक्ट्रॉन को यह क्या करना चाहेगा, गेन करना चाहेगा, लेना चाहेगा, और उसके बाद यह ओ टू माइनस बना लेगा। अब समझिए अब ओ टू माइनस क्यों हुआ, तो याद रखिएगा कि ऑक्सीजन क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, इसलिए जब आयंस के रूप में इसको हम लिखते हैं तो ओ टू माइनस के रूप में लिखते हैं। तो ये ऑक्सीजन क्या हुआ साबित कि अधातु है। क्या है, अधातु है। मतलब क्या समझे कि अधातु इलेक्ट्रॉनों का क्या करती है, ग्रहण करती है, ठीक है, और धातु इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं। तो जैसे सोडियम में आप पढ़े होंगे एन ए प्लस, क्या पढ़े थे, एन ए प्लस पढ़े थे। तो देखिए सोडियम के बारे में हम आपको बता रहे हैं। जैसे सोडियम का आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लीजिए, इसका परमाणु संख्या इलेवन होता है, है ना। तो देखिए इसका one S two Two S two, two P six, three S one. देखिए अंतिम में क्या आ रहा है, वन आ रहा है। तो वन आ रहा है मतलब क्या समझे कि इसको सात इलेक्ट्रॉन कोई दे नहीं सकता है अपना यह अष्टक पूरा करने के लिए। इसके पास एक है और अष्टक में नियम में हम आपको बताएं कि हर तत्व क्या सोचते हैं कि मेरा अष्टक पूरा हो जाए, आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाए। तो बताइए इसको तो छः था, इसको कितना था छः, तो दो तो कोई दे सकता है, दो इसको मिल जाएगा तो ओ टू माइनस हो जाएगा, है ना। तो इसको हम क्या कहते हैं, माइनस लग गया तो ऋण आयन हो गया। अब देखिए ये वन है तो समझिए सात इलेक्ट्रॉन इसको कोई दे नहीं सकता है। तो ये सोचेगा कि देखिए लास्ट वाले में देखिए दो छः आठ, इसका आठ हो चुका है, ऐसे इसको लिखते हैं दो आठ एक, है ना, दो आठ एक, तो इसका आठ तो पुर चुका है, लेकिन बाद में जब गया तो वन लिया, तो वन लेने के फलस्वरूप इसको सात कोई देगा नहीं, तो इसलिए यह एक को क्या करेगा, त्यागेगा, वन को त्याग देगा। तो इसीलिए हम लोग लिखते हैं सोडियम को जब इलेक्ट्रॉन ये त्यागता है तो जैसे N A plus and electron, मतलब क्या समझे कि एक इलेक्ट्रॉन का सोडियम क्या करता है, त्याग करके अपना अष्टक को पूरा कर लेता है। तो समझ में आया यह कि जब कोई परमाणु अपने संयोजी इलेक्ट्रॉन का क्या करते हैं, त्याग करते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, धनायन कहते हैं। और यदि कोई परमाणु अपने संयोजी इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं, मतलब छः और आठ पाने के लिए क्या किया, यह ग्रहण किया, और ग्रहण करने के फलस्वरूप वह कैसा हो जाता है, ऋणाविष्ट हो जाता है, ऋण आयन हो जाता है। तो इसी जो परमाणु धनायन हुए और ऋणायन हुए, इन्हीं को हम लोगों ने क्या कहा, आयन कहा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जैसे एक और एग्जाम्पल के द्वारा हम आपको समझा रहे हैं, जैसे आप क्लोरीन को जानते हैं ना, क्लोरीन को, क्लोरीन क्या है, अधातु है। हमने पिछले वीडियो में भी आपको बताया है कि क्लोरीन क्या है, अधातु है। और क्लोरीन को आप हर जगह देखिएगा तो Cl माइनस के रूप में होता है। मतलब क्या समझे कि क्लोरीन अधातु तो है क्योंकि यह इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, ग्रहण करेगा, माइनस वाला इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा और प्लस वाला इलेक्ट्रॉन को त्याग करेगा। तो यदि आपको कोई भी परमाणु के ऊपर यदि धन आयन या ऋण आयन मिलता है तो समझ जाइएगा एक शब्दों में कि यदि प्लस है तो इलेक्ट्रॉन का वह क्या किया है, त्याग किया है, और यदि वह माइनस है तो इलेक्ट्रॉन को क्या किया है, ग्रहण किया है। तो जैसे क्लोरीन पर सर ये क्लोरीन तो है परमाणु, लेकिन हम कैसे जाने कि इस पर प्लस होगा कि इस पर माइनस होगा। तो चलिए देखते हैं इसका electronicconfiguration करके। One S two, two S two, two P six, three S two and three P five. देख लीजिए दो दो चार, चार छः दस, दस दो बारह, बारह पाँच सत्रह, एंड क्लोरीन का एटॉमिक नंबर भी क्या होता है, सत्रह। कोई दिक्कत? अब यही हमको चेक करना है कि Cl पर माइनस होगा कि प्लस होगा, यही देख लेना है। लेकिन हमारे समझ से आप जानते भी होंगे, जो बच्चे जानते हैं बहुत अच्छा बात है, Cl माइनस के रूप में होता है। क्या होता है, Cl माइनस के रूप में होता है। तो ये तो इस पर माइनस होगा, लेकिन कैसे होगा ये देखना है। तो देखिए दो दो चार, चार छः दस, दस दो बारह, बारह पाँच सत्रह। देखिए लास्ट में लास्ट में देखिए कितने इलेक्ट्रॉन, दो पाँच सात। अब अष्टक पूरा करना है, क्या करना है, अष्टक पूरा करना है। तो अष्टक पूरा करने के लिए इसको कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, मात्रा में एक इलेक्ट्रॉन। तो यह इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन का ग्रहण कर रहा है, तो सात है तो एक किसी से ले लेगा, तो मतलब क्या हुआ आठ। तो इसलिए हम ऐसे इसको कह सकते हैं कि सी एल प्लस इलेक्ट्रॉन, यह इलेक्ट्रॉन को क्या किया है, लिया है, और उसके बाद इन्होंने बनाया है सी एल माइनस। कोई दिक्कत? जैसे जब इलेक्ट्रॉन लिया जाएगा तो माइनस का साइन, यदि इलेक्ट्रॉन को देंगे, त्यागेंगे तो प्लस साइन। सी एल पे तो माइनस है ही, और दूसरे कोई तत्व होंगे तो उन पे क्या कर दीजिएगा, प्लस चार्ज कर दीजिएगा। तो यही हमारा टॉपिक था आयनों का बनना। क्या था, आयनों का बनना। तो आयन को वैज्ञानिकों ने दो भागों में बांटा। नंबर वन धन आयन, क्या बांटा, धन आयन, धन आयन, और दूसरे को बांटा जिसका नाम था ऋण आयन। हम लोग मैथ्स में भी प्लस माइनस देखते हैं, तो प्लस जो जिसके पास ज़्यादा पैसा होता है वही अपने पैसा को किसी को देना चाहता है, फिर भी वह धन ही रहता है। और जब किसी के पास कर्ज हो जाता है तो वह क्या करता है, किसी से पैसा लेता है। तो देखिए केमिस्ट्री के भाषा में आठ पूरा कर लेना उस तत्व के लिए बहुत अच्छी बात है। जैसे क्लोरीन को देखिए ना, सात है और अष्टक नियम आप पढ़ लिए हैं। अष्टक नियम में क्या पढ़ाया गया कि आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। संयोजी इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब कि लास्ट में कितना, आठ, तो ये एक इलेक्ट्रॉन को लेगा। कोई दिक्कत? तो चलिए हम लोग अब पढ़ते हैं धन आयन के बारे में, ऋण आयन के बारे में। तो धन आयन में आप प्लस रहेगा, ऋण आयन में क्या रहेगा, माइनस रहेगा। लेकिन धन आयन की कुछ विशेषताओं को हम बताते हैं और ऋण आयन की कुछ विशेषताओं को बताते हैं। तो देखिए नंबर वन में हम लोग देखेंगे धनायन की विशेषताओं के बारे में। तो धनायन की विशेषता किसी धनायन में अपने मूल परमाणु से कम इलेक्ट्रॉन रहते हैं। जैसे देखिएगा हमने आपको बताया था न्यूक्लियस के बारे में। न्यूक्लियस का खोज रदरफोर्ड साहब ने किया था। इन्होंने जब इस चीज़ का खोज हुआ तो इसमें जो न्यूक्लियस पे क्या क्या थे, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन थे, जिसपे प्रोटॉन पे आप जानते हैं कि धन आवेश होता है और उसके चारों तरफ कौन मूवमेंट करते रहता है, इलेक्ट्रॉन कर, करते रहता है। तो देखिए जब इलेक्ट्रॉन किया ना तो एटॉमिक नंबर द्वारा प्रोटॉन को बता दिया गया। मतलब जैसे सोचिए सोडियम है और सोडियम का परमाणु संख्या क्या है, ग्यारह। तो अगर हम आपसे पूछेंगे कि इसका बताइए आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये भी हम आपको बता चुके हैं। यदि आप इस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो इस वीडियो को सबसे पहला वीडियो मेरा यही था कि हमने किसी तत्व के इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मतलब बनाने का तरीका हमने बताया था। तो जैसे देखिए ये सोडियम है, इस पर कोई चार्ज नहीं है, इस पर क्या कोई चार्ज है क्या, ना प्लस है ना माइनस है, इससे तो कोई साबित होता नहीं है। तो देखिए अगर कोई परमाणु सिंपल वे में है, ना प्लस है ना माइनस है, तो उस पे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन निकालने का तरीका। जैसे जो परमाणु संख्या है वही क्या होता है, प्रोटॉन होता है। प्रोटॉन कभी बदलता ही नहीं है, प्रोटॉन कभी बदलता नहीं है। प्रोटॉन इसका क्या हो जाएगा, ग्यारह। और न्यूट्रॉन निकालने का सूत्र मास माइनस प्रोटॉन, द्रव्यमान माइनस प्रोटॉन। तो न्यूट्रॉन को देखिएगा तो न्यूट्रॉन सोडियम का द्रव्यमान कितना होता है, तेईस, एंड प्रोटॉन देखिए तेईस में से ग्यारह, तो इस क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो ये साबित हुआ कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तो सर हमने पता कर लिया, लेकिन इलेक्ट्रॉन, तो देखिए इलेक्ट्रॉन जब जब तक उस पर कोई चार्ज न हो तो उसका इलेक्ट्रॉन उसके प्रोटॉन के क्या होता है, बराबर ही होता है। तो मतलब क्या समझे कि देखिए इलेक्ट्रॉन ग्यारह, प्रोटॉन ग्यारह, न्यूट्रॉन बारह। देखिए प्रोटॉन के बराबर में कौन है, इलेक्ट्रॉन। कब? जब उस पर कोई चार्ज नहीं है। लेकिन अगर मान लिए कि एन ए पर प्लस चार्ज आ गया तो देखिए इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन को त्यागा है, तो देखिए सोडियम का परमाणु संख्या ग्यारह, कितने इलेक्ट्रॉन को त्यागा, एक, तो ग्यारह में से एक को घटा देंगे, है ना, तो ग्यारह में से एक जाएगा तो दस। अब देखिए जब Na प्लस आया तो उस पे इलेक्ट्रॉन कितना, दस, लेकिन सिंपल वे में जब सोडियम था तो उस पे इलेक्ट्रॉन ग्यारह। कोई दिक्कत? जब इलेक्ट्रॉन क्या होगा, त्यागेगा, तो आपका उसका इलेक्ट्रॉन का संख्या भी घट बढ़ सकता है। कोई दिक्कत? अब देखिए प्रोटॉन तो हमने आपको कहीं दिया है कि कभी चेंज होता नहीं है, तो प्रोटॉन आपका क्या हो जाएगा, ग्यारह का ग्यारह, और न्यूट्रॉन भी कभी चेंज नहीं होगा, बारह का बारह। कोई दिक्कत? देखिए इलेक्ट्रॉन ये प्लस वाला इलेक्ट्रॉन को ही दर्शाता है और किसी चीज को नहीं दर्शाता। तो यही लिखता है कि किसी धनायन में अपने मूल परमाणु से कम इलेक्ट्रॉन रहते हैं। जैसे मूल परमाणु मतलब देखिए ये एक हम सोडियम लिए और एक सोडियम प्लस लिए, तो देखिए ना इसका इलेक्ट्रॉन कितना ग्यारह और इसका इलेक्ट्रॉन दस, तो मूल परमाणु से कम इलेक्ट्रॉन रहते हैं। अगर इस पर चार्ज आ गया और ये मूल परमाणु है तो इससे क्या हो गया, कम हो गया। कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। धनायन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास उसके निकटतम उत्कृष्ट गैस के सदृश होता है। जैसे इनर्ट गैस के बारे में आप जानते हैं, जैसे इनर्ट गैस मतलब कि हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन, ये सब। धनायन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास उसके निकटतम उत्कृष्ट गैस के सदृश होता है, जैसे पोटेशियम। तो पोटेशियम का जब आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करोगे तो sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium. Potassium 19 number पे आता है। तो पोटेशियम का तो पहले बात की परमाणु संख्या उन्नीस होता है और इसने एक इलेक्ट्रॉन को त्यागा है, तो उन्नीस माइनस वन तो क्या हो गया, 18। अब जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा तो देखिएगा दो कॉमा आठ कॉमा आठ, दो आठ दस, दस आठ अठारह, इस पर आया। आर्गन के करीब आता है। किसके करीब आता है? आर्गन के। जैसे के प्लस का आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किए तो किसके बराबर में आ गया? एक उत्कृष्ट गैस, गैस जिसका नाम था आर्गन, आर्गन के सदृश हो गया। तो क्या समझे कि सर कोई भी आयन होगा और उस आयन का हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे और करने के फलस्वरूप एक जैसे के प्लस का जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हुआ तो क्या आया? दो आठ आठ। अब बताइए सोडियम का ही कहेंगे तो क्या लिख सकते हैं? दो आठ एक लिख सकते हैं, ऐसे सदृश में दो आठ दस, दस एक ग्यारह। तो देखिए वही लिखे दो आठ दस, दस आठ अठारह, अठारह आ गया। और ये किसके करीब है? एक इनर्ट गैस जिसका नाम क्या है? आर्गन, उसी के करीब यह है। ठीक है, तो आर्गन के बारे में भी आप समझ गए होंगे। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। धनायन का आकार उसके मूल परमाणु के आकार से क्या होता है? छोटा होता है। तो इलेक्ट्रॉन जब कम होगा तो इलेक्ट्रॉन कम होगा तो क्या होगा? परमाणु सिकुड़ेगा, छोटा होगा, है ना। तो धनायन के बारे में भी आप सीख लिए। देखिए हम लोग ऋणायन की अब विशेषताओं को देखते हैं। धनायन की विशेषताओं में आप देख लिए कि वह उत्कृष्ट गैस के क्या हो रहा था? सदृश हो रहा था। अब देखिए ऋणायन की विशेषताओं में ऋणायन अपने मूल परमाणु से अधिक इलेक्ट्रॉन रहते हैं। जैसे देखिए क्लोरीन, क्लोरीन को देखिएगा, अगर क्लोरीन को हम देखें तो क्लोरीन के पास कितना इलेक्ट्रॉन है? सत्रह। और यदि वह सी एल माइनस के रूप में हो जाएगा तो सत्रह, और इसने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया है, मतलब क्या है कि सत्रह प्लस एक अठारह। तो पहले क्लोरीन पर जब कोई चार्ज नहीं था तो उस पर कितने इलेक्ट्रॉन थे? सत्रह। और जब सी एल माइनस कोई चार्ज आ गए तो उस पर इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? अठारह। यही बात कहना चाह रहा है कि ऋणायन में अपने मूल परमाणु से अधिक इलेक्ट्रॉन रहते हैं। ऋणायन पर कैसा आवेश होता है? ऋण आवेश होता है। आप जानते हैं ऋण आवेश क्यों होता है, हम तो पढ़ा दिया आपको कि ऋणायन पर ऋण आवेश रहता है। तो कोई आपसे पूछेगा कि ऋणायन पर ऋण आवेश क्यों होता है, तो आप जवाब दीजिएगा कि ऋण आवेश इसलिए होता है क्योंकि वह क्या, वह परमाणु अपने इलेक्ट्रॉन को क्या किया है? ग्रहण किया है। ऋणायन का आकार अपने मूल परमाणु के आकार से क्या होता है? बड़ा होता है। जैसे देखिए ना, क्लोरीन पर अभी सिंपल वे में क्या था? सत्रह, अब इलेक्ट्रॉन बढ़ाते, इलेक्ट्रॉन जब बढ़ेगा तो क्या होगा? परमाणु थोड़ा सा बड़ा बड़ा होते चला जाएगा, है ना। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे? अठारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो आज हम लोगों ने इस वीडियो में देखा आयनों का बनना। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, क्योंकि क्लास टेंथ का जो पढ़ाई MPS motivators channel पे हो रहा है, हमारे शिक्षक, हमारी पूरी टीम आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है। इसलिए आप केवल हम लोगों के लिए इतना ही स्नेह बरसाएं कि केवल लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें, ठीक है। और देखिए ऋणायन की विशेषताओं को भी हम लोगों ने समझ लिया। अगले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग परमाणु और आयन के बीच अंतर को समझेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं। इसके लिए धन्यवाद।